Hello friends, BHARAT ACADEMY TATIRI के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। उम्मीद करता हूँ कि इस महामारी के दौर में आप सभी हेल्दी होंगे और स्वस्थ होंगे। तो आज का हमारा विश टॉपिक रहेगा WHATAREWHITEFLIES, मतलब कि सफ़ेद मक्खी क्या है और ये चर्चा में क्यों है और उससे मतलब जो पेड़ पौधे हैं आप उनको क्या हानि पहुँच रही है उसके बारे में हम थोड़ी डिस्कस करेंगे और इसका कैसे इससे प्रिवेंशन किया जा सकता है वो सभी हम जानेंगे इसके बारे में। और इसका मतलब ये कब इसका आगमन हुआ, कब ये भारत में इसका एंट्री हुआ है, पहले मतलब कहाँ से ये आया ये, तो उसके बारे में सभी हम इस पर चर्चा करेंगे। तो पहले इसके बेसिक जानकारी ले लेते हैं कि ये क्या है। तो इसका जो साइंटिफिक नेम होता है वो होता है एलोरोडीडी, ठीक है। और इसकी जो टोटल स्पीसीज हैं वो 1550 के करीब पाई जाती है पूरे वर्ल्ड में। और इससे जो मेन प्रॉब्लम जो पहुंचाती है वो पेड़ पौधों को वो क्या है कि white fly sucks out sap from the leaves, मतलब कि वाइट फ्लाइस सोख लेती हैं और जो पौधों का पत्तियों का रस होता है उसको सोख लेती हैं। और जिससे क्या होता है कि उसके अंदर पौधे के अंदर पानी की और न्यूट्रिशन की कमी हो जाती है। और एक और है इससे प्रॉब्लम कि ये जो आपकी चींटी हो गई, चींटे मकोड़े हो गए, उनको भी थोड़ा अट्रैक्ट करती है। एंड और उसके अलावा ये फंगी है आपकी जो, उसको भी ग्रोथ होने में थोड़ी सहायक है। सहायक मतलब एक तरीके से हानिकारक है पौधों के लिए तो, ठीक है। तो इससे जो, जो मेन पौधे हैं जो, जो आपके फल हैं या पेड़ हैं, कौन-कौन से पेड़ को ये सबसे ज़्यादा हानि पहुँची है, उनकी मैंने एक लिस्ट है यहाँ पे देखो, अफेक्टेड प्लांट्स ट्रीज। तो उसमें क्या होता है, वैल्यूएबल प्लांट स्पीशीज, मतलब जो कीमती पेड़ पौधे हैं आपको वो सभी आ जाते हैं इसमें। और आपका कोकोनट हो गया, बनाना हो गया, आपका मैंगो हो गया, सपोटा हो गया, आपका चीकू बोलते हैं इसको, गोवा हो गया मतलब अमरूद, कैश्यू, काजू, ऑयल पाम, ताड़ का पेड़ हो गया जो तेल निकलता है, ठीक है। और ऑर्नामेंट मेंटल प्लांट मतलब सुगंधित जो जिससे बनाए जाते हैं वो पौधा हो गया, बोटल पाम हो गया। उसके बाद फॉल्स बर्ड ऑफ पैराडाइज, ये भी एक तरीके का फ्लावर ट्री है। आपको मैं आगे स्लाइड में पिक्चर दिखा दूँगा इसका, नाम तो बहुत अच्छा है, फॉल्स बर्ड ऑफ पैराडाइज, मतलब स्वर्ग की एक नकली चिड़िया, ठीक है। उसके बाद आपका butterfly palm and important medi medicinal plant, मतलब जो जिससे हम दवाई एक्सट्रैक्ट करते हैं उन पौधों से, पेड़ पौधे से, उनको भी ये हानि पहुँचा रही है, ठीक है। तो नेक्स्ट स्लाइड में चलेंगे। तो देखिए ये किस तरह से ये पत्तियों को कैसे हानि पहुंचाती है। आप देख पा रहे होंगे कि सर्कुलर रिंग, सर्किल टाइप में ऐसे रिंग बन जाते हैं और ये फंगी लग जाती है और बीच में ये वाइट कलर की दिख रही है आपको, इस पूरी सफ़ेद मक्खी बैठी है इसके ऊपर। तो शायद आपने कॉमन देखा होगा, आम के पेड़ पर भी आपके यहाँ पे गाँव में मिल जाते हैं। उस तरह से क्या इसका ग्रोथ रुक रहा है और पत्ती सूख जाती है और उसके बाद ये थोड़ा फोल्ड होके ऐसे एक सर्किल टाइप में बन जाती है पत्ती। तो मतलब आज के ग्रोथ है उस पर फल वल तो लगेगा नहीं फिर वहाँ पे। और इस पर देख आप शायद देख पा रहे होंगे चींटे भी ऐसे कैसे घूम रहे हैं इसको और पत्ती के ऊपर इसको खा भी रहे हैं।
ठीक है, और ये दूसरी पत्ती में भी इसी तरीके से फैली हुई है। और अब हम इसके बारे में जान लेते हैं। जैसे मैंने आपको बताया था ना फॉल्स बर्ड ऑफ पैराडाइज, तो ये देखिए कितना सुंदर फूल है, बट इसको भी ये डैमेज कर रही हैं। इसकी भी पत्तियों पर, इसकी जो पंखुड़ी हैं उसके ऊपर भी बैठ के उसको भी हानि पहुंचा रही हैं। और देखिए अब हम जान लेते कि ये इंडिया में कैसे आई, मतलब इंडिया में पहले से ऐसे तो नहीं कि पहले होंगी, पहले से होती तो अब तक हमको पता रहता। एक्चुअली इनका जो आगमन हुआ था पहले first time found in India 1995, मतलब ये केरला में आई थी पहले, सबसे पहले केरला में पाई गई थी ये। तो most of the species are from, मतलब जो इंडिया में पाई गई स्पीसीज हैं, ठीक है, वो कहाँ से उनका संबंध मिला है, वो Caribbean island and Central America से मिला है। मतलब जो आपको वेस्ट इंडीज हो गया, जमैका हो गया और आपका जो मैक्सिको हो गया, उस रीजन से मतलब ये आई हुई मानी गई हैं। जैसे रिसर्चर ने फाइंड किया है, उसका डीएनए टेस्ट किया है, उससे पता चला कि वहाँ से इनका मूल स्थान है। तो जो मेजर, कितनी मेजर स्पीसीज है, मतलब जो सबसे ज़्यादा मात्रा में भारत में पाई गई हैं संख्या में, तो उसमें आठ आती हैं, ठीक है। और उसमें क्या आती है, रुगोज स्पेरलिंग वाइट फ्लाई आती है, झुर्रीदार सर्पिकल आकार से बढ़ने वाली सफ़ेद मक्खी। मतलब आपने जैसे चित्र में देखा होगा, अभी मैंने फ़ोटो दिखाया था, उसमें एक सर, सर्किल टाइप में ये बढ़ रही हैं, तो उससे वही हो गया इसका मतलब सर्पिल आकार में, जैसे स्प्रिंग होता है उसी तरह से फैलती जाती हैं ये, ठीक है। और इसका जैसे कि वही ये, और ये यहाँ पे आई कैसे हैं, मतलब भारत में ये आई कैसे हैं, तो इसका मोस्ट एक्नॉलेज रीजन, मतलब इसका कोई स्पेसिफिक रीजन नहीं दिया है, बट उसमें से क्या दो तीन रीजन है कि भाई ये चांस है कि इस तरीके से आई होंगी। तो उसमें पहला क्या है, baby insect may come along with imported plants. मतलब आपने देखे होंगे कि भाई दूसरे जगह पे जाते हैं, जैसे जैसे आपका ट्रांसपोर्टेशन बढ़ा है और दूसरी कंट्री से आते हैं लोग बाग, कुछ फ्लावर्स लेके आ जाते हैं, कुछ और दूसरे प्लांट ले जाते हैं जो वहाँ पे बहुत अच्छे से ग्रोथ होते हैं, उसमें कुछ अच्छा फ्रूट आ रहा है, उसको लेके आके यहाँ पे लगा देते हैं, अरे चलो हम भी यहाँ पे भी ट्राई करेंगे उसको, तो वो ग्रो हो जाता है। बट उसके साथ लीव्स पे या इस तरह से छोटे ये होते हैं बेबी इंसेक्ट जो दिख नहीं पाते हैं, और वो आके धीरे धीरे यहाँ पे पॉपुलेट हो जाते हैं। उसके बाद दूसरा रीज़न है ग्लोबलाइजेशन अलॉन्ग विद टूरिस्ट, मतलब जैसे जैसे बढ़ता जा रहा है ट्रांसपोर्ट ग्लोबलाइजेशन, और जैसे जैसे हमारा ड्यूरेशन कम होता जा रहा है ट्रैवलिंग का, तो बहुत से टूरिस्ट आते हैं, वो अपने साथ छोटा मोटा कुछ लीव्स ऐसे लेके आ जाते हैं, छोटा मोटा प्लांट, या कुछ फ्रेंड रहते हैं किसी को बोल देते हैं अरे लेके आ जाना उधर से कुछ, तो उसके साथ भी थोड़ा इसका माना जाता है कि उससे भी थोड़ा स्पीड हुआ है। और लास्ट में एक हो रहा है कि out of curiosity pluck and brought by Indians, मतलब क्या होता है कि भारतीय जो नागरिक बाहर रह रहे हैं या टूरिस्ट प्लेस पे घूमने के लिए गए हैं, तो वहाँ पे क्या छोटे मोटे प्लांट खरीद लेते हैं, या फिर क्या एक दो टहनी उसकी तोड़ लेते हैं कि भाई चलो वहाँ पे जाके उगा देंगे इसको, तो वो चेक नहीं करते, उस पर भी थोड़ा बहुत अगर ये उसके जो वायरस मतलब ये इंसेक्ट के छोटे छोटे बेबी हैं तो वो भी पता नहीं चलते, और वो भी आके इसके साथ यहाँ पे फैल गए हैं।
तो who is monitoring white flies, मतलब इसका जो मेन अनुसंधान है, मतलब यही क्वेश्चन बन सकता है कि वाइट फ्लाइज कौन मॉनिटर कर रहा है, ठीक है, इसके बारे में, इसकी ग्रोथ के बारे में सभी को कौन मॉनिटर कर रहा है। तो आपका ये है आईसीआर, आपने सुना होगा भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद है आपका, Indian council of agriculture research, और ये ministry of agriculture and farmers welfare के कंट्रोल अंडर में आती है, ठीक है। और इसकी एक और शाखा है ICAR, national bureau of agricultural insect research, ठीक है, और इसका जो हेडक्वार्टर है बेंगलोर में है, ठीक है, और इसको एन बी I R भी बोला जाता है, ठीक है। तो ये इसके ऊपर रिसर्च करता है, इस तरह के इंसेक्ट्स जो फंगी है इसके ऊपर सभी पे यही रिसर्च करता है। अब देखो रिसर्च बाय आईसीआर, तो आपका जो आईसीआर एनबीआई ने क्या रिसर्च करी है और उनको क्या आउटकम मिला है उसके बारे में थोड़ी चर्चा कर लेते हैं। तो उनके एक साइंटिस्ट हैं Selvaraj Krishna and his team, मतलब उसकी टीम ने और उन्होंने मिलके पूरे भारत का भ्रमण किया और उन्होंने देखा कि भाई इसके ऊपर रिसर्च करी उन्होंने कि कहाँ पर किस तरह से इसका इफेक्ट हो रहा है, इसका क्या कारण है और इसका सीजन क्या है, मतलब कब कब ये ग्रो होती है, किस टाइम में ज़्यादा बढ़ जाती है, किस टाइम में कम हो जाती है, और किस तरह से इसको रोका जा सकता है, क्या क्या इन्वा मतलब जो नेचुरल फैक्ट्स हैं जो इसको कंट्रोल कर रहे हैं। तो वो सभी इन्होंने स्टडी करी और इनको रिसर्च करने में 2015 से 2020 तक का, देखिए आप छः पाँच छः साल लग गए इनको करने में, ठीक है। तो इन्हें जो शिव सेल्वराज है इन्होंने अभी हाल ही में मतलब एक दो दिन पहले ये रिसर्च अपनी रिपोर्ट पब्लिश करी है इसका बारे में, तो इसलिए ये न्यूज़ में है, इसलिए मैं आपके साथ डिस्कस करना चाहता था। तो अब देखिए एरिया ऑफ रीच, मतलब जो ये टीम थी कहाँ तक गई, इन्होंने क्या किया, five to ten district in each state and UT, मतलब इन्होंने हर राज्य और यूनियन टेरिटोरीज में कम से कम पाँच से लेकर दस तक जो डिस्ट्रिक्ट है वहाँ पे ऐसी रैंडमली चूज किए जो जो वहाँ पे काफ़ी अच्छी फसल होती है उसके बारे में जाके वहाँ पे इन्होंने ये सर्वे किया। उसके बाद इन डिस्ट्रिक्ट के अंदर भी इन्होंने पाँच से दस तक अलग अलग लोकेशन चूज करी और उन पर रिसर्च करी है, ठीक है। और उसके बाद देखो इन्होंने क्या क्या फाइंडिंग मिली है। तो they extract genome DNA from individual adult white flies, मतलब इन्होंने क्या किया, इन्होंने जीनोम डीएनए क्या होता है, जो वाइट फ्लाइस हैं उनका जो एडल्ट्स हैं उनका जीनोम ये करके डीएनए एक्सट्रैक्ट किया उसके अंदर से, ठीक है। And explain in detail about eight invasive, ठीक है, स्पीसीज फाउंड इन इंडिया। तो उन्होंने उसके बाद पाया कि यहाँ पे टोटल आठ ऐसी स्पीसीज मिली हैं जो इन्वेसिव मतलब आक्रमणकारी स्पीसीज हैं, ठीक है, मतलब जो बहुत ही तेज़ी से ग्रो कर रही है इंडिया में और जो फ्यूचर में और भी ज़्यादा हार्म पहुँचा सकती हैं फसलों को। तो इन्होंने एक और बात बताई कि इनका main reason of their growth, what is their main, मतलब उनका रीजन क्या है, क्यों वे इतना तेज़ी से ग्रोथ कर रही हैं। तो इन्होंने बताया कि पॉलीफेगस नेचर, मतलब इनका जो ये वाइट फ्लाइस है इनकी नेचर किस तरह की है, ability to feed feed on various kind of food, मतलब ये सभी तरह की पत्ती, सभी तरह के फल, पत्ती, फूल वो लगभग खा लेती हैं सभी तरह से।
तो एंड प्रोलिफिक ब्रीडिंग मतलब बहुत एक्सेस मात्रा में ये प्रोलिफिक का मतलब बहुत ज़्यादा मात्रा में ब्रीडिंग करते हैं ये WHITEFLIES। तो उसकी वजह से इनकी ग्रोथ दिन पर दिन बढ़ती जा रही है, ठीक है। तो effects to coconut and palm, तो मेन तो ये कोकोनट को और ऑयल पाम का खेती को इसने बहुत ज़्यादा मात्रा में हानि पहुंचाई है। तो अप्रोक्सीमेट एक, एक, एक लाख पैंतीस हज़ार hectare of coconut and oil palm in India are affected by rogue sprawling white fly. मैंने इसका बताया था ना आपके झुर्रीदार जो सर्पिलाकार आकार में बढ़ती हैं वाइट फ्लाई, ठीक है। तो इन्होंने देखो कितने बड़े स्केल पर इसकी ग्रोथ को ये किया है, क्योंकि जब प्लांट का जो उसका जो रस सोख लेती है पत्तियों से, तो उसकी ग्रोथ कम होने से उसके ऊपर फल भी उसी तरह से क्वालिटी के आएँगे, लो क्वालिटी के आएँगे, या फिर उस पर लगे भी किए भी नहीं फल, ठीक है। तो इसके कंट्रोल के बारे में क्या किया है साइंटिस्ट ने, मतलब जो आई सी आर और एन बी आर वाले रिसर्चर, तो उन्होंने देखा कि white flies are difficult to control by using synthetic insecticides, मतलब इनको कीटनाशक दवा से तो रोका नहीं जा सकता, मतलब एक बार को रोकेगा फिर से बढ़ जाएँगे, क्योंकि एक बार उसके ऊपर स्प्रेड कर देंगे फिर से अपने इस तरह से ढाल लेती है कि अगली बार डालोगे दवा तो कुछ फ़र्क नहीं पड़ने वाला उनके ऊपर, ठीक है। तो उससे तो इनके कुछ होने वाला नहीं है। तो फिर इन्होंने being control by naturally occurring predators, ठीक है, मतलब जो नेचुरली जो आपको वातावरण में पाए जाने वाले शिकारी हैं, मतलब कुछ इस तरह की चींटी हो गई या आपके जो और भी बर्ड्स हो गई, तो वो आके उनको लीव्स के ऊपर से खा लेती हैं, मतलब वो बहुत रेयर मात्रा में है। उसके बाद पैरा, पैरासाइट्स मतलब जो हो गए परजीवी हो गए आपके, कुछ ऐसी परजीवी होते हैं कि दूसरे के ऊपर निर्भर करते हैं, तो वो इनको भी खा लेते हैं, तो उससे थोड़ा कंट्रोल किया जा रहा है। और एक आपका क्या है, इटोमोपैथोजेनिक फंगी, ये इंपॉर्टेंट है, entomopathogenic fungi, fungi that can kill insects, मतलब ऐसी कुछ फंगी देखो दो तीन तरह की होती है, ये भी फैला रहे हैं बट वो एक अ, सही तरह की फंगी नहीं है, कुछ ऐसी होती हैं कि जो हमारे लिए फ़ायदेमंद हो जाती हैं। तो उस फंगियों को ये क्या कर रहे हैं कि इसके जो वाइट फ्लाइस हैं उनको खा जाती है, उनके बेबी जो, जो सेल्स होते हैं, एग्स होते हैं, उनको ये खा जाती है, ठीक है, फंगी से जो होती है। तो ये भी मतलब देखो कितना फ़ायदेमंद है ये चीज़ें, और ये नेचुरली मिल रही है, इसको कुछ कॉस्ट नहीं है, कुछ नहीं है, ये फिर भी उससे थोड़ा हमको सेव कर रही हैं। They are not just environmentally friendly but also economically feasible, मतलब देखो ये क्या बोल रहे हैं यहाँ पे, they are not just environmentally friendly, मतलब इन्वायरमेंटली फ्रेंडली एक तो देखो हम कुछ पेस्टिसाइड स्प्रेड नहीं कर रहे हैं, कुछ आपका जो पौधों को है, धरती को है, हम उसको कुछ नुकसान नहीं पहुँचा रहे इस तरह की हानिकारक दवाओं का छिड़काव करके, बट आल्सो इकोनॉमिकली फेसेबल, मतलब वो सस्ती पड़ती हैं, इतनी महँगी नहीं है, ठीक है। तो उसके बाद देखो entomopathological fung genic fungi specific to white flies are isolated, ठीक है। अब देखो ये किस तरह से करते हैं, ये फंगी हो गया आपका जो, मतलब जो वाइट फ्लाइज को खाती हैं उसको ये अदर फंगी से अलग करते हैं, ठीक है, और उसको प्यूरिफाई करते हैं फिर and then grow in lab, फिर इसको लैब में बड़े स्केल पर मास प्रोडक्शन किया जाता है उसका, उस फंगी का, and applied into the white fly infected field in, और फिर उसको क्या जो जहाँ जिस क्षेत्र में जहाँ पे मतलब कुछ खेती बाड़ी कर रहे हैं उस खेत में जैसे जहाँ पे ज़्यादा स्केल पे फैल रही हैं वहाँ पे इसका छिड़काव किया जाता है, किसके साथ मिलाकर, combination with the release of lab रियर्ड मतलब जो लैब में उगाई गई या पाली गई लैब रियर्ड पोटेंशियल प्रीडेटर्स मतलब जो शिकारी हैं मतलब कुछ तरह से इंसेक्ट्स होते हैं, कीड़े मकोड़े, उनको लैब में पाला जाता है कि भाई ये इस चीज़ के साथ मतलब दवा छिड़का, ये फंगी भी छोड़ देंगे, उसके बाद ये, ये आपके जो प्रीडेटर हैं या जो उनको भी छोड़ देंगे, और उसके बाद एक और है जो परजीवी हैं, परजीवी को भी पाला जाता है, उसके साथ इनको भी छोड़ दिया जाता है। तो यही मेन चीपेस्ट एंड बेस्ट तरीका मिला है साइंटिस्ट को जिससे कि इसको कंट्रोल किया जा सकता है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन में आ सकता है कि इसका मेन रीज़न क्या है, कि मतलब किस तरह से इसको कंट्रोल किया जा सकता है, और जो आपका जो कीटनाशक आता है उससे तो ये रुकने वाली नहीं है, ठीक है। और आपका इसका एरिया ऑफ रीच मतलब ये कहाँ तक पहुँच गई, तो मेन कंसर्न क्या है ना इसका, यही है यार। आज जो न्यूज में था यही दिया हुआ था कि थ्रू आउट इंडिया ये कहाँ तक रीच हो गई, throughout India and including its UT except G K. तो ये क्या हो गया, लक्षद्वीप आपका देखो क्या है, वो पानी में इतना दूर पड़ता है, वहाँ पे लक्षद्वीप तक पहुँच चुकी है, बट खाली जे एंड के बचा हुआ है पूरे भारत में। आप समझ सकते हो पूरे भारत में सभी राज्य और जो उसके केंद्र शासित प्रदेश है सभी में पहुँच चुकी है, खाली जे एंड के यूटी में बची हुई है, वहाँ पे नहीं पहुँची, या तो वहाँ पे कोल्ड का वजह से नहीं पहुँची, क्यों नहीं पहुँची वो अभी तक साइंटिस्ट रिसर्च कर रहे हैं, ठीक है। सो आज का टॉपिक यहीं पे समाप्त होता है। I hope आपको पसंद आया होगा, ठीक है। तो आपका चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और आगे भी हम इसी तरह से थोड़े इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको प्रोवाइड करते रहेंगे। Thanks for watching.